दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की इस स्टोरी में आपको कई सारे नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे और बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। उसके अलावा यहाँ का यहाँ पर जो Grammar का स्ट्रक्चर है वो भी आप जानेंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस स्टोरी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले हम जो आज की जो कहानी है उसका टाइटल देखते हैं। कहानी का जो टाइटल है वो है the foolish friends. Foolish का मतलब होता है ये एक एडजेक्टिव है मूर्ख, और ये दो एक से अधिक दोस्त हैं तो ये फ्रेंड्स, तो इसको आ, क्या कहा जाएगा हिंदी में, मूर्ख मित्र। तो दोस्तों ये इस कहानी का टाइटल है। अब मैं इसको पढ़ना शुरू करता हूँ, आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें ताकि आप बिल्कुल इसको अच्छे से समझ सकें, क्योंकि यहाँ पर हम इसका Grammar पार्ट भी डिस्कस करने वाले हैं। चलिए इसको शुरू करते हैं। Once a mouse and a frog were very good friends. क्या मतलब हुआ? वंस का मतलब होता है एक बार। एक बार एक चूहा और एक मेंढक, फ्रॉग मतलब मेंढक, एक मेंढक, वर वेरी गुड फ्रेंड्स, वो बहुत अच्छे दोस्त थे। They used to spend most of their time together. क्या मतलब हुआ? देखिए दोस्तों, जब भी हम पास्ट के अंदर कोई ऐसा वाक्य बनाते हैं जहां पर पास्ट की किसी आदत के बारे में बताया जाता है तो वहां पर यूज्ड टू का प्रयोग किया जाता है और यूज्ड टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही आती है। तो यहाँ पर इस लाइन का मतलब क्या हुआ? They use to spend most of their time together, और स्पेंड का मतलब होता है बिताना या फिर खर्च करना। वे ज़्यादातर अपना जो समय था वो एक साथ गुजारते थे। स्पेंड मतलब गुजारना, वो समय गुजारा करते थे एक साथ, मतलब वो अपना ज़्यादातर समय एक साथ गुजारा करते थे। वेनेवर, वेनेवर का मतलब होता है जब भी। The mouse went in search of food, जब भी जो चूहा था वो जाता, ये गो की सेकंड फॉर्म में वेंट। इस और दूसरी बात मैं आपको बताना चाहूँगा, जो भी स्टोरीज होती हैं वो पास्ट इंडेफिनिट में ही बताई जाती हैं और पास्ट इंडेफिनिट के अंदर अफर्मेटिव वाक्य होने पे हमेशा सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? वेनेवर जब भी, the mouse went in जब भी चूहा जाता, इन सर्च ऑफ फूड मतलब कि खाने की तलाश में, the frog, frog मतलब मेंढक, ग्रू, ग्रो की सेकंड फॉर्म में ग्रू सैड, वो उदास हो जाता, एंड वुड मिस हिम, वो वो उसे याद करता, उसको मिस करता, मिस मतलब उसको याद करता। In the same way, in the same way मतलब उसी तरीके से, when the frog would go back, जब फ्रॉग मतलब कि मेंढक वापस जाता, would go back to the pond, जब जो फ्रॉग जो है वो तालाब वापस जाता, would go back to the pond, the mouse would miss him, जो माउस था, चूहा था, वो उसको मिस करता, वो उसे याद करता। चलिए आगे देखिए। So they made a plan, ये मेक की सेकंड फॉर्म है, so they made a plan, तो उन्होंने एक योजना बनाई। ये मेक की सेकंड फॉर्म है, मेड इसका मतलब होता है बनाना।
So they made a plan, उन्होंने एक योजना बनाई। दे टुक आ रोप, ये सेकंड फॉर्म है टेक की और इसका मतलब होता है लेना। दे टुक आ रोप, उन्होंने एक रस्सी ली, एंड टाइड और बाँध दी, इट्स वन एंड उसके एक सिरे को, टू द फ्रॉग्स। अब देखिए यहाँ पर है एपेस्ट्रोफी एस, तो एपेस्ट्रोफी एस का मतलब होता है काकी के। तो जब भी हम किसी व्यक्ति, किसी चीज़ का, किसी व्यक्ति का संबंध जोड़ना चाहते हैं किसी और चीज़ से, तो एपेस्ट्रोफी का प्रयोग किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ, दे टुक ए रोप, उन्होंने एक रस्सी ली, and tied its one end और उसके एक सिरे को बाँध दिया, टू द फ्रॉग्स लेग, जो फ्रॉग के जो लेग थी मतलब जो उसका टांग थी उसमें बाँध दिया, and the other, other to the, और जो उसका दूसरा हिस्सा था other to the mouse's foot, वो वो माउस के जो वो चूहा था उसके पैर में बाँध दिया। आगे देखिए, वेन एवर जब भी, दे मिस्ड ईच अदर, जब भी वे एक दूसरे को मिस करते, याद करते, one would pull the rope, one मतलब उनमें से एक क्या करता, पुल, पुल कर देता, पुल मतलब खींचना, द रोप रस्सी को खींच देता, the call, to call the other दूसरे को बुलाने के लिए। तो आप समझ ही गए होंगे, इन्होंने एक रस्सी को एक ने चूहे में बांधा और दूसरे हिस्से को मेंढक ने, तो वो एक दूसरे जब भी उन्हें एक दूसरे की याद आती तो उसको खींच देते तो सामने वाले व्यक्ति को पता लग जाता। चलिए आगे देखिए, one day the frog went deep under water, एक दिन जो फ्रॉग था, मेंढक था, वेंट डीप, डीप का मतलब था गहरा, डी वेंट डीप वो बहुत गहरा चला गया, अंडर वाटर पानी के नीचे, इन सर्च ऑफ फूड खाने की तलाश में। ही फॉरगॉट, ये फॉरगेट की सेकंड फॉर्म है, इसका मतलब होता है भूल जाना। ही फॉरगॉट मतलब कि वो भूल गया, दैट की हिज फुट की जो उसका जो पैर है, वॉज टाइड वो बंधा हुआ था, with the foot of mouse, with the foot of mouse मतलब चूहे के पैर के साथ। ही वेंट डीपर, वह और अंदर चला गया, he went deeper under water पानी के। As a result, as a result का मतलब हुआ परिणाम स्वरूप, एज ए रिजल्ट मतलब परिणाम स्वरूप, the poor mouse was pulled in, वो जो uh, मतलब कि बेचारा माउस था, चूहा था, वॉज पुल्ड इनटू वाटर, वो पुल्ड इनटू मतलब वो खींच गया कहाँ पर, इनटू वाटर, वो पानी में खींच गया। ये पुल की ये सेकंड फॉर्म है पुल्ड। और जब भी यहाँ पर हम वॉज या वर के बाद, और ये पैसिव का टेंस है, और दोस्तों ये पुल्ड जो है ये सेकंड फॉर्म भी है और थर्ड फॉर्म भी है। और जब भी वॉज वर के बाद थर्ड फॉर्म आता है तो इसका मतलब ये है कि वो पैसिव वॉइस का टेंस है। तो यहाँ पर ये पैसिव वॉइस का टेंस है, क्या मतलब हुआ, द पुअर माउस, जो बेचारा माउस था, चूहा था, वॉज पुल्ड, उसे खींच लिया गया इनटू वाटर पानी के अंदर, एंड और ड्राउंड। अब देखिए जो वर्ड है ड्राउन, ये सेकंड फॉर्म है। ड्राउन का मतलब है डूबना या फिर डूब के मौत हो जाना, मृत्यु हो जाना, और इसके सेकंड फॉर्म है ड्राउन। तो वो क्या हुआ, पानी में खिंच गया, एंड ड्राउंड और डूबकर उसकी मौत हो गई, मृत्यु हो गई। While flying above an eagle, while flying मतलब कि उड़ने के दौरान, अबव ऊपर, एन ईगल एक जो ईगल थी, एन ईगल ईगल का मतलब होता है गरुड़ और जिसको हम बाज भी बोलते हैं तो क्या मतलब है? वाइल फ्लाइंग उड़ने के दौरान अब अब ऊपर। एन ईगल एक जो गरुड़ था या कह सकते हैं जो एक बाज था, बाज, सौ, उसने देखा द डेड माउस उसने मरे हुए चूहे को देखा। द ईगल केम डाउन जो ईगल था, जो बाज था केम डाउन ये सेकंड फॉर्म है कम की केम केम डाउन नीचे आया। Took the mouse in its beak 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 का मतलब होता है चोंच, आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं। टुक द माउस चूहे को लिया इन इट्स बीक अपनी चोंच में। इट्स का मतलब होता है अपनी इट्स बीक मतलब अपनी चोंच में लिया। एंड फ्लू अवे और ये फ्लो की, ये फ्लाई की सेकंड फॉर्म है फ्लू एंड फ्लू अवे और दूर उड़ गया। द ईगल फाउंड ये फाइंड की सेकंड फॉर्म है फाउंड मतलब पाना होता है इसका मतलब। द ईगल फाउंड जो ईगल था, बाज था, उसने पाया। द फ्रॉग मेंढक को पाया along with the mouse along with the mouse मतलब चूहे के साथ अलोंग विद द माउस चूहे के साथ उसने किसको पाया? मेंढक को पाया। द ईगल एट ये ईट की सेकंड फॉर्म है एट और दोस्तों, ये जो स्टोरीज वगैरह होती हैं, ये बहुत ही अच्छा माध्यम होती हैं वर्ब की सेकंड फॉर्म के लिए, क्योंकि जैसा मैंने आपको बताया, जो भी स्टोरीज होती हैं, वो हमेशा पास्ट इंडेफिनेट में ही बताई जाती हैं, और जिसके अंदर हमेशा पास्ट इंडेफिनेट में वाक्य बनते हैं, और पास्ट इंडेफिनेट के अंदर अफर्मेटिव वाक्य में हमेशा सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो ये एक बहुत ही अच्छा सोर्स होते हैं वर्ब की सेकंड फॉर्म याद करने का। चलिए देखते हैं इसको। The eagle ate both of them, जो ईगल था, बाज था, उसने खा लिया बोथ ऑफ देम, उन दोनों को खा लिया। दस इस प्रकार द टू फ्रेंड्स, जो दो दोस्त थे, डाइड, उनकी मृत्यु हो गई because of their foolishness. Foolishness noun है, इसका मतलब होता है मूर्खता। फुलिश का मतलब होता है मूर्ख और फुलिशनेस मतलब मूर्खता, जो कि एक नाउन है। तो क्या मतलब है दस इस प्रकार द टू फ्रेंड्स, जो दो दोस्त थे, डाइड, उनकी मृत्यु हो गई बिकॉज ऑफ देयर फुलिशनेस, अपनी मूर्खता की वजह से। तो दोस्तों ये जो स्टोरी थी काफ़ी अच्छी, ज़्यादा अच्छी इंटरेस्टिंग थी और इसके अंदर हमें एक शिक्षा भी मिलती है कि जो मूर्खता होती है उसकी वजह से इंसान का नुकसान हो जाता है। हालांकि ये जो दोनों दोस्त थे इनका इंटेंशन कोई ख़राब नहीं था, दोनों का इंटेंशन बहुत अच्छा था, लेकिन जो उनकी मूर्खता थी उसकी वजह से उन दोनों की ही जान चली गई। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो, कहानी स्टोरी लगी अच्छी लगी हो, मेरा प्रयास पसंद आया तो इसे ज़रूर लाइक करें, कमेंट ज़रूर करें और दोस्तों चैनल को भी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें ताकि आपको नोटिफिकेशन समय पर मिलती रहे। यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much. Have a nice day and bye.